पिष्ले कुछ दिनों से दिल्ली के अंदर ऑक्सीजन की भारी कमी चल रहे थी दिल्ली को आज जितनी हमारी हॉस्पिटल हैं जितनी हमारी हेल्थ इंफा सक्चर है जिसको चलाने के लिए 700 टन ऑक्सीजन की डेली जरूरत है लेकिन दिल्ली को मिल रही थी किसी दिन 300, किसी दिन 300, किसी दिन 400, किसी दिन 400 इस तरह से दिल्ली को oxygen मिल रही थी जिसकी वज़े से अस्पतालों में कमी हो रही थी, अस्पताल मेसेज पर मेसेज डाल रहे थे फिर मीडिया में आ रहा था इस हस्पताल में घंटे भर की ऑक्सिजन बची है, उदर आदे घंटे की ऑक्सिजन बची है, मरीजों की मौत हो सकती है, और काफी जादा दिक्कत हो रही थी, लेकिन कल पहली बार दिल्ली को 730 टन ऑक्सिजन केंदर सरकार ने भेजी है, जैसा मै दिल्ली को 700 टन ऑक्सिजन की जरूरत है, कल पहली बार केंदर सरकार ने 730 टन ऑक्सिजन भेजी है, हम तहे दिल से दिल्ली की जंता की तरफ से उनका मुख्यमंतरी होने के नाते मैं केंदर सरकार का बहुत-बहुत शुक्रियादा करता हूं, मैं दिल्ली हाई कोट का बहु लोगों को कल 730 टन ऑक्सिजन मिली हम तही दिल से शुक्र गोजार हैं बहुत सारी जाने बचेंगी इसकी वज़े से इस एक कदम की वज़े से लेकिन एक दिन 700 टन ऑक्सिजन आने से काम नहीं चलेगा जब तक ये कोरोना की सेकंड वेव कम नहीं हो जाती हमें डेली 700 टन ऑक्सिजन की जरूरत हैं ऐसा नहों कि कल 700 टन आई और आज फिर से 400-300 टन आ जाए फिर से सारे अस्वतालों के अंदर हाहा कार मच जाएगा मेरी सबसे हाथ जोड़के विंती है अपील है प्राथना है कि ये 700 टन ऑक्सिजन अब कम मत होने दीजेगा डेली 700 टन ऑक्सिजन आनी चाहिए दिल्ली के अंदर और इसके लिए दिल्ली के लोग हमेशा के लिए सभी के रिनी रहेंगे हम सब लोग शुक्र गुजार रहेंगे इस दौरान जब दिल्ली के अंदर ऑक्सिजन की कमी हुई थी तो कई अस्पतालों ने अपने बेड़ कम कर दिये यह बहुत बड़ा अस्पताल है जिसमें 300 बेड़ है उसमें 100 बेड़ कम कर दिये ऐसे समय में जब करोना की हमारी चल रही है लोगों को बेड़ नहीं मिल रहे हमारा प्रयास तो यह होना चीए कि हम ऑक्सिजन के बेड़ की आईस्यू के बेड़ की संख्या को और बढ़ाएं लेकिन अगर ऐसे समय में बड़े बड़े अस्पताल अपने बेड़ कम कर देंगे तो फिर तो लोगों के अंदर त्रही त्रही मच जाएगा इस तरह से कई अस्पतालों को हमें सरकारी अस्पतालों के अंदर बेड़ LNJP में बेड़ कम करने पड़े जीटीवी में बेड़ कम करने पड़े वो सब beds अपने उतने ही बढ़ा लें दूसरी बात कई अस्पताल वालों से मेरी मुलाकातों इन दिनों में सभी अस्पताल दिल्ली के सभी लोग इस वक्त एक जुट होकर एक परिवार की तरह मिलके इस मुसीबत का सामना कर रहे हैं कई अस्पताल वालों ने मुझे कहा कि अगर आप हमें उचित समुचित अगर ऑक्सिजन दिल्वा दें तो हम और बेड़ बढ़ा लेंगे कोई कहता है मैं 100 बेड़ और बढ़ा दूगा लोगों को बचाने के लिए मैं 1500 बेड़ और बढ़ा दूगा तो मैं पूरी उमीद करता हूँ कि वो सभी अस्पताल अब जब 700 टन ऑक्सिजन डेली आया करेगी तो वो ना केवल अपने जितने बेड़ हैं उनको चालू करेंगे लेकिन जो बेड़ और जितने बढ़ा सकते हैं उनकी जितनी भी क्षमता है और बढ़ा सकते हैं और ज से ज़ईफे मिशंट को और जा जा सके उनकी जान बचाए जा सके आगली कुछ दिनों के अंदर हमने बहुत बड़े स्केल पर प्लान किया हुआ हैं अगर 700 टन ऑक्सीजन अगर 700 टन ऑक्सीजन डिली आ जाती है दिल्ली के अंदर हम इतने सारे oxygen के beds create कर देंगे धेरों beds create करने के हमने plan बनाया हुआ है हम इतने oxygen के beds अभी oxygen की कमी की वज़े से हम राधास्वामी सबसंग में हम 5000 bed create कर सकते हैं बुराडी में दो जगे हम लोगों ने 5000 bed तयार किये हुए है Commonwealth Games के अंदर 1000 bed तयार किये हुए है यमना Sports Complex में 1000 bed तयार किये हुए है 9.5-9.000 bed हम तुरंथ तयार कर सकते हैं अगर oxygen समुचित मिल जाए हम लोगों को तो अगर oxygen समुचित मिल गई हम ये सारे bed oxygen beds create कर देंगे अगर 700 ton oxygen daily आने लग गई मैं आपको यकीन दिलाता हूँ डिल्ली में किसी भी व्यक्ती की oxygen की कमी की वज़े से मौत नहीं होने देंगे डिल्ली में किसी को भी oxygen की कमी नहीं होने देंगे oxygen का bed हम कम से कम हर एक व्यक्ती को उपलब्द करा पाएंगे अगर हमें डिल्ली 700 ton oxygen मिलना चालो हो जाएदा हर व्यक्ती को oxygen का bed मिलेगा oxygen की कमी की वज़े से आपको किसी तरह की तकलिफ नहीं होने देंगे दूसरी बात अंत पंत में तो अपने को vaccination करना पड़ेगा इसका समधान तो vaccination है और vaccination अभी 18 से 45 साल के उमर के युवाओं के लिए जब से हमने vaccination खोला है तो बड़ा उत्सा है युवाओं के अंदर vaccine लगवाने का पिछले तीन चाह दिन में मैं मनीश जी सतिंदर जैन जी हम सब लोग कई सारे vaccination centers का दौरा करके आए हैं युवाओं से मिलके आए हैं इतना उत्सा है युवाओं के अंदर और दिल्ली के अंदर जो व्यवस्थाएं आपकी सरकार ने की है आपके लिए vaccination centers में उसको लेके लोग बहुत खुश हैं इतने messages आ रहे हैं मेरे पास इतने messages आ रहे हैं लोगों के युवाओं के के जी बहुत अच्छे व्यवस्था है और मैं गया था मेरे को बहुत अच्छा लगा वहाँ पर वैक्सिन लगवा के मेरी सभी युवाओं से अनुरोध है युवाओं से क्या आप तो 18 साल से उपर जो भी है केवल 45 साल तक की मैं बात नहीं कर रहा है मैं सब की बात कर रहा हूँ अगर आप 18 साल से उपर की उम्र के हैं और आपने वैक्सिन नहीं लगवाया तो आप जजूर रजिस्टर कीजिए एपॉइंटमेंट लीजिए और जाके वैक्सिन लगवाईए अपने जादा से जादा दोस्तों को बताईए रिष्टेदारों को बताईए सब लोगों को वैक्सिन लगवाने के लिए प्रेरित कीजिए अभी तक हम लोग दिल्ली में 35,74,000 लोगों को टोटल 35,74,000 डोज दे चुके हैं इनमें पहली डोज 28,00,000 लोगों ने केवल एक डोज लिए और 7,76,000 लोगों ने दोनों डोज लिए और पिछले तीन दिन से 18 से 45 साल की उम्र के लिए युवाउं के लिए ये खुला है तीन दिन में दिल्ली में 1,30,000 के करीब युवाउं को वैक्सिन लगी है और मैं उमीद करता हूँ कि आने वाले दिनों में और भी लगेगी अभी हमारी जितने पिछले तीन दिन के अंदर सारी विवस्थाएं बहुत अच्छी तरह से लागू कर दी गई है सारी विवस्थाएं बहुत सलीके से ठीक तरीके से अब चल रहा है बहुत स्मूथ तरीके से चल रहा है एक ही कमी है आज हम चाहें तो इस वैक्सिन को कई गुना बढ़ा सकते हैं लेकिन अभी वैक्सिन की कमी सप्लाई की कमी हो रही है अगर हमें समुचित सप्लाई मिल जाए तो जैसा मैंने आपको प्रामिस किया था कि तीन महिने के अंदर ह हम इंतजार कर रहे हैं अगर सप्लाई हमारे पास सफिशन्ट आ जाएगी जितनी जल्दी सप्लाई आ जाएगी हम इसको बहुत सारे संटर खोल देंगे संटर खोलने में कोई दिक्कत नहीं है तो उसकी कोई चिंता नहीं है और मैं उमीद करता हूं कि आने वाले समय में बहुत सहयोग मिल रहा है, सभी कोर्स भी मदद कर रहे हैं, सारी संस्थाइं भी मदद कर रही है, और मुझे पूरी उमीद है कि उपर वाले के क्रिपा से हम जरूर इससे मुक्ति पाएंगे, नमश्कार.